महासु आठ संस्ता शिमला द्वारा सोलन में निशुल की चित्रकला प्रदर्शनी का आयोजिन किया जा रहा है। कोई भी हाल का प्रबंद नहीं है जिसकी वज़त से यहां पर सभी पेंटिंग प्रदर्शित नहीं की जा सकी। जिसके कारण चित्रकारों को आगे बढ़ने का अफसर नहीं मिल पाता है। जबकि इन्हें चितरकारों की पेंटिंग बाहरी राज्यों के जैसे चंडिगर्ड दिल्ली वा मुंबई के कई स्थानों पर लगानी पड़ती है परदर्शनी के आयोजिक वा चितरकार ने बताया कि इसे पूरुप भी महाशु ग्रूप द्वारा शिमला वा मनाली में चितरकला परतियोगी तक आयोजिन किया गया था जिसका चितरकला प्रेमियों ने खूब आनंद उठाया और जम कर खरीदारी भी की उन्हेंने कहा कि इसी सफलता को देखते हुए सोलन में भी दस दिवसी चितरकला परदर्शनी का आयोजिन किया गया है उन्हेंने कहा कि सोलन में भी परदर्शनी लगाने के लिए सरकार दोरा हाल का परबंद करवाना चाहिए था जिसके चलते सोलन के चितरकार भी अपनी कला का परदर्शन स्थानी मंच पर कर सकें तो लोग अवेर हो जाएंगे इस बारे में हमारे सोलन शेहर में यहाँ पर एक तो स्पेस की बहुत कम है यहाँ पर एक ग्यालरी होनी बहुत जरूरी है आटिस्ट के लिए क्योंकि यहाँ के लोकल आटिस्ट को बाहर जाना पड़ता है दिली जाना पढ़ता है, चन्रिगर जाना पढ़ता है, वहां फेखर्चा भी बहुत होता है, ओपर से फैसलिटी भी पूरी नहीं मिल पाती है, तो इस हिसाफ से यहां पर गैल्री होने बहुत जरूरी है हमारी, ताकि हमारे सोलर में भी कुछ नहीं चीज आए. यह हम लोग कुछ student artists हैं जो हम अपनी paintings और display में लगाए हुए हमने और यह exhibition आज़े शुरू है अगले 10 दिन के लिए इसमें mostly students हैं, artists हैं और यह एक platform है जहाँ पे हम सारे एक जगे मिलकर exhibitions लगाते हैं अपने अपना artworks दिखाते हैं सोलन में पहला show है, इससे पहले हम मनाली, शिमला में हम काम कर चुके हैं, exhibition और workshops कर चुके हैं, सोलन में इस वक हमारे पास exhibition hall बिलकुल नहीं है, एक भी कोई भी exhibition hall नहीं है